और अब अगली खबर की ओर रुख करते हैं। साल उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत और पाकिस्तान के बीच हुए युद्ध के उन पचास साल पूरे हो गए हैं। तीन दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को पाकिस्तान ने लड़ाई की शुरुआत तो कर दी, लेकिन भारतीय सैनिकों के पराक्रम के आगे महज तेरह दिनों में ही उसने घुटने टेक दिए। तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने सेना अध्यक्ष जनरल मानेकशॉ से बातचीत की और तब भारत के पास सिर्फ एक माउंटेन डिवीजन था और उसके पास भी पुनर्निर्माण की क्षमता नहीं थी। मानसून दस्तक देने वाला ही था कि ऐसे में पूर्वी पाकिस्तान में प्रवेश करना जोखिम भरा कदम हो सकता था। जनरल शॉ ने साफ कह दिया था कि वो मुकम्मल तैयारी के साथ ही युद्ध के मैदान में उतरेंगे। तीन दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी कलकत्ता में जनसभा कर रही थी और शाम के वक्त पाकिस्तानी वायुसेना ने पठानकोट, श्रीनगर, अमृतसर, जोधपुर, आगरा जैसे सैन्य हवाई अड्डों पर बमबारी शुरू कर दी। सरकार ने जवाबी हमले की योजना बनाई। जनरल मानेकशॉ ने जनरल जे एफ आर जैकब को सोलह दिसंबर को आत्मसमर्पण की तैयारी के लिए तत्काल ढाका पहुंचाने का संदेश दिया। पाकिस्तानी जनरल ए ए के नियाजी के पास ढाका में छब्बीस हजार से ज्यादा सैनिक थे, जबकि भारत के पास वहां से तीस किलोमीटर की दूरी सिर्फ तीन हजार सैनिक उपलब्ध थे। जनरल जैकब नियाजी के कमरे में पहुंचे और देखा कि मेज पर समर्पण के दस्तावेज रखे हुए थे। लेफ्टिनेंट जनरल जगजीत सिंह अरोड़ा ढाका पहुंचे। नियाजी ने रिवॉल्वर और बिल्ले लेफ्टिनेंट जनरल अरोड़ा के हवाले कर दिया। दोनों ने दस्तावेज पर हस्ताक्षर भी कर दिए और सोलह दिसंबर को तिरानवे हजार पाकिस्तानी सैनिकों को युद्धबंदी बनाया गया। करीब उनचालीस सौ भारतीय सैनिकों ने शहादत दी। इस तरह कहीं जाकर बांग्लादेश की नींव रखी जा सकी।
Stand by.